Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि जो H P Bose D L E D session 2021-23 के लिए जो बायोडाटा फॉर्म भरा जा रहा है वो किस तरह से भरना है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जिस किसी ने भी मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको मेरी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो Himachal Pradesh board of school education Dharamshala ने कल एक सितंबर को काउंसलिंग की डेट्स और बायोडाटा फॉर्म जो है वो रिलीज़ किया था। तो मैं आपको आज बताऊंगी कि उसे किस तरह से आपने भरना है। तो दोस्तों, ये आपका बायोडाटा फॉर्म है। तो देखिए, सबसे पहले मेरिट सीरियल नंबर आएगा। यहाँ पे आपने मेरिट सीरियल नंबर भरना है और यहाँ पे मार्क्स भरने हैं और यहाँ पे डेट ऑफ काउंसलिंग आएगी। तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये किस तरह से भरने हैं आपने। तो ये है आपकी मेरिट लिस्ट। देखिए, जिसमें सबसे पहले सीरियल नंबर दिया हुआ है, आपने सीरियल नंबर ढूंढना है अपना और वो भरना है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे बताया गया है आ, टोटल मार्क्स भरने हैं जो आपको रिजल्ट में मिले हैं। और आगे है डेट ऑफ काउंसलिंग। तो आपने अपने नाम के आगे देखना है कि आपको कौन सी डेट को काउंसलिंग है। और देखिए, फर्स्ट में आपने भरना है डिस्ट्रिक्ट टू विच बिलोंग, तो आपने अपने यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट डालना है। दूसरे पे आपने रोल नंबर डालना है जो आपका एडमिट कार्ड पे D.el.ed का रोल नंबर था। उसके बाद आपने कैटेगरी डालनी है, जैसे general, S T, S T, O B C और जैसे I R D P, B P L वगैरह की। ये देखिए नीचे साथ में सब कैटेगरी दी हुई है। फोर्थ नंबर पे आपने अपना नाम, फिफ्थ पे फादर नेम, सिक्स्थ पे आपने डालना है एड्रेस, जो भी आपका एड्रेस कॉरेस्पॉन्डेंस या परमानेंट है वो, पिन कोड, मोबाइल नंबर। सबसे पहले आपने डालनी है डेट ऑफ बर्थ सेवन्थ पे इन फिगर। फिगर में मतलब जैसे zero one two three four इस तरह से डालनी है जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है। और आगे आपने वर्ड्स में अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखनी है जो भी आपकी उसमें आपने D.el.ed में भरी है। और आगे आपने attested copy of certificate be arranged attached in following order. तो आपको बत-, यहाँ पे बताया गया है कि सबसे पहले मैट्रिक सर्टिफिकेट लगेगा, उसके बाद प्लस टू सर्टिफिकेट, अगर आपने ग्रेजुएशन की है तो ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट, वरना नहीं लगेगा। आगे आपका बोनाफाइड सर्टिफिकेट लगेगा। आगे फिर आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट लगेगा, जैसे S C, S T, O B C और सब कैटेगरी का लगेगा, जैसे बी पी एल आ गया, अंत्योदय, इनमें कैटेगरी के सर्टिफिकेट होते हैं वो लगेंगे। और आगे आपने देखिए यहाँ पे आपको सीरियल नंबर और नेम ऑफ़ डाइट, मतलब जो भी आपके डाइट कॉलेजेस हैं वहाँ उनकी नेम दिए गए हैं और आगे है प्रेफरेंशियल ऑर्डर। तो जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे मुझे मंडी का जो डाइट कॉलेज है, मैं चाहती हूँ कि मेरी एडमिशन उसमें हो, तो मैं सबसे पहले एट नंबर जो है सीरियल नंबर वो सबसे ऊपर लिखूंगी कि मेरी फर्स्ट प्रेफरेंस जो है वो मंडी डाइट कॉलेज को है। तो इसी तरह से आप अपना मनपसंद डाइट कॉलेज जो है वो भर सकते हैं, जितने मर्जी चाहे आप उतने अपने प्रेफरेंस में ऑर्डर में लिख सकते हैं।
मतलब इन बारह वो आप यहाँ पे भर सकते हैं।
उसके बाद जहाँ पे लिखा हुआ सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, वहाँ पे आपने अपने साइन करने हैं जैसे आप करते हैं। और जहाँ पे डेट दी हुई है नीचे, वहाँ पे आपने अपनी काउंसलिंग की डेट डालनी है जिस दिन आप वहाँ धर्मशाला में गए हैं। इलेवेंथ और ट्वेल्थ जो पॉइंट है ये ऑफिस वर्क है, इसको आपने टच नहीं करना है, ये ऑफिस का काम रहेगा। तो मेरे काउंसलिंग मेरिट लिस्ट और ये बायोडाटा फॉर्म जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप बायोडाटा फॉर्म और काउंसलिंग की जो मेरिट लिस्ट है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो बेल आइकन प्रेस करें और मेरी वीडियो को लाइक करें ताकि आप मेरे नोटिफिकेशन सबसे पहले देख पाएँ। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।